ओम शांति। आपका प्रश्न है कि 21वां जन्म कौन सा है? अब वनवाह वाला या सतयुग की बादशाही वाला? क्योंकि इस बात को समझने के लिए हमें बहुत अच्छी तरह ये बात समझनी है कि हमारे 21 जन्म स्वर्ग की बादशाही मिलती है, उसमें पहला जन्म कौन सा होता है? क्योंकि जो हमें प्रदर्शनी में समझाया जाता है कि हमारे सतयुग के आठ जन्म और त्रेता के बारह जन्म, तो ये तो होते हैं बीस जन्म। और बाबा हर बार मुरली में कहते हैं इक्कीस जन्म का वर्षा देने के लिए आया हूं। अब बाबा हमें इक्कीस जन्म का वर्षा देने के लिए आए हैं, तो फिर इक्कीसवां जन्म कौन सा होगा? ये प्रश्न बहुत सारे भाई बहनों के मन में उठता है। उसके लिए बाबा कहते उन 21 जन्मों में सबसे श्रेष्ठ जन्म है ये संगम का समय, जब परमपिता परमात्मा आकर आपको मर जीवा जन्म देते हैं। मर जीवा जन्म देते हैं, स्वयं भगवान आकर तुम्हें पढ़ाते हैं। ये वो समय है कि जब भगवान आकर पढ़ा रहे हैं। संगम युग, जहां एक तरफ कलयुग खत्म होने वाला है, आग लगने वाली है, और उसके बाद हमारे सामने सतयुग आने वाला है। तो ये सतयुग के अंदर हमारे कितने जन्म होते हैं? आठ जन्म। सतयुग के आठ जन्म। सूर्यवंशी घराना होता है, सोलह कला संपूर्ण होते हैं, आठ जन्म होते हैं, जनसंख्या नौ लाख होती है सतयुग के आदि में। और उसके बाद बारह जन्म होते हैं हमारे त्रेता में।
त्रेता में क्षत्रिय घराना चौदह कला बारह जन्म, तो बारह और आठ बीस जन्म हुए। सतयुग और त्रेता में बीस जन्म, ये स्वर्ग कहलाता है। सतयुग, त्रेता स्वर्ग, द्वापर, कलयुग नर्क। तो स्वर्ग के बीस जन्म और एक जन्म, इन बीस जन्मों से भी श्रेष्ठ जन्म है ये वाला, जिसे हम कहते हैं ईश्वरीय जन्म। परमपिता परमात्मा आकर हम सारे संसार की आत्माओं को पढ़ाते हैं। यही एक समय होता है कि जब हम स्वयं को ईश्वरीय औलाद कहते हैं, हम ईश्वरीय संतान अपने आप को अनुभव करते हैं। सतयुग में, त्रेता में हम देवताओं की संतान कहलाएँगे, परंतु ईश्वर की संतान नहीं। इस समय हमारी गिरती कला से चढ़ती कला हो रही है, परंतु सतयुग त्रेता में हमारी चढ़ती कला से गिरती कला शुरू हो जाएगी। सतयुग आते ही चढ़ती कला स्टॉप एंड गिरती कला स्टार्ट। जैसे दिन खत्म होता है 12 बजे, 12 बज के एक सेकंड हुआ डाउन, अगले दिन का एक सेकंड कम, दो सेकंड कम, दस सेकंड कम, डाउनफॉल स्टार्ट। तो सबसे टॉप जो जन्म है वो डायमंड जन्म, जब हम वनवाह में हैं, जब हम सबकी चढ़ती कला है, जब हम परम पिता परमात्मा से पढ़ रहे हैं। ये एक वंडरफुल टाइम है कि जब भगवान आकर हम सारे संसार की आत्माओं को पढ़ाते। पूरे कल्प में यही एक समय होता है जब हम सारे संसार की आत्माओं की चढ़ती कला होती है। बाकी पूरा कल्प, चाहे सतयुग में कोई आत्मा आई है तो उसका गिरना शुरू, त्रेता में आई है तो भी उसका गिरना शुरू, द्वापर में आई है तो भी उसका गिरना शुरू, कलयुग में आई है तो भी उसका गिरना शुरू। तब तक गिरना चलता रहता है, गिरती जाती है, गिरती जाती है, जब तक स्वयं परम पिता परमात्मा आकर चढ़ती कला के लिए हम सबको ट्रिगर ना करे। तो इसलिए हमें बहुत अच्छी तरह से समझना है कि परम पिता परमात्मा के बच्चे बनने वाला जन्म, वनवाह वाला जीवन हमारा सर्वोच्च जीवन होता है। पूरे कल्प में सर्वोच्च जीवन होता है। इस समय ही हम अपनी कर्म इंद्रियों के राजा बनते हैं राजयोग के द्वारा। ऐसा अवसर पूरे कल्प में फिर कभी नहीं मिलता।
और अच्छी तरह से समझना हो तो प्रजापिता Brahma Kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के किसी भी सेवा केंद्र पर संपर्क करें और यदि कोई प्रश्न हो तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप देखेंगे। तीन हज़ार से भी अधिक वीडियोस जो आप सभी भाई बहनों के द्वारा पूछे गए प्रश्नों के उत्तर हैं, वो आप देख सकते हैं। उसमें आपके हर प्रश्न का उत्तर मिलेगा और यदि आपके प्रश्न का उत्तर वहाँ अवेलेबल ना हो तो आपका अधिकार भी है और सेवा में सहयोग भी है कि आप nine two one three one zero six nine eight six पर केवल टेलीग्राम करें या nine six five zero six nine double two seven zero पर केवल व्हाट्सएप करें, फ़ोन नहीं। ओम शांति।